Namaskar Doston, प्रधानमंत्री modi ने कहा था कि न तो हमारी सीमा में कोई घुसा है और ना ही किसी को घुसने दूंगा, लेकिन अमेरिकी रक्षा विभाग की तरफ से चीन को लेकर जारी एक रिपोर्ट ने इन सारे दावों को खोखला साबित कर दिया है। पेंटागन की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि चीन अंदर घुस भी रहा है और धीरे-धीरे हमारी जमीन पर कब्जा भी कर रहा है। चीन ने साल भर में ही एलओसी पर अपने सैनिकों की अच्छी खासी संख्या में तैनाती कर दी है। चीन सीमा पर गांव बसा रहा है, एयरपोर्ट और कई जगह हेलीपैड भी बना रहा है। लेकिन हमारे modi जी कह रहे हैं कि लद्दाख में ना तो कोई आया है, ना तो कोई घुसा है और ना ही किसी को घुसने दूंगा, सब कुछ चंगा है। दोस्तों, पेंटागन ने अपनी रिपोर्ट में यह भी बताया है कि चीन ने पिछले एक साल में परमाणु हथियारों की संख्या भी बढ़ाई है। उसके पास अब 500 न्यूक्लियर वारहेड्स हैं। इससे पहले स्वीडन के थिंक टैंक SIPRI ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि पिछले कुछ सालों में चीन ने अपने परमाणु हथियारों के जखीरे में 7 नए, अ, हथियार जोड़े हैं। पेंटागन के मुताबिक चीन का लक्ष्य 2030 तक 1000 परमाणु हथियार बनाने का है। रिपोर्ट्स के मुताबिक 3488 किलोमीटर लंबी एलएसी पर चीनी वेस्टर्न थिएटर कमांड की तैनाती 2023 तक जारी रहेगी। चीन ने पिछले साल एलएसी के पश्चिमी क्षेत्र यानी लद्दाख की तरफ रिजर्व में 4 कंबाइंड आर्म्ड ब्रिगेड CAB के साथ शिनजियांग और तिब्बत मिलिट्री, अ, डिस्ट्रिक्ट्स के 2 डिवीजन के समर्थन से एक बॉर्डर रेजिमेंट तैयार किया था। चीन ने 3 CAB Sikkim और अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर के पास भी तैनात किए हैं। इसके अलावा इन्हें उत्तराखंड और हिमाचल के पास मौजूद एलएसी पर भी तैनात किया गया है। पेंटागन ने यह भी बताया है दोस्तों कि चीन ने डोकलाम के पास भी जमीन के नीचे स्टोरेज फैसिलिटी बना ली है। इसके अलावा एलएसी के तीनों सेक्टर में नई सड़कों का भी निर्माण किया गया है। पैंगोंग झील पर एक दूसरा ब्रिज भी बनाया गया है। चीन ने भूटान के पास विवादित जमीन में भी गांव बसा दिया है। पेंटागन ने अपनी रिपोर्ट में बताया है दोस्तों कि चीन का मकसद इंडो पैसिफिक क्षेत्र में किसी भी तीसरे क्षेत्र को रोकने या जरूरत पड़ने पर उसे हराना है। इसके लिए वो लगातार अपनी सैन्य क्षमता को बढ़ा रहा है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि चीन जमीन, समुद्र और हवा से वार करने के अलावा न्यूक्लियर स्पेस, इलेक्ट्रॉनिक्स और साइबर स्पेस में भी, अ, जंग के लिए अपनी क्षमता बढ़ा रहा है। दोस्तों, ये भी बताया गया है कि चीनी राष्ट्रपति जिनपिंग का लक्ष्य 2049 तक वर्ल्ड क्लास मिलिट्री बनाना है। चीन के पास पहले से ही दुनिया की सबसे बड़ी नेवी है, लेकिन अब इसे और बड़ा करने की प्लानिंग china कर रहा है। एलएसी पर इतना सब कुछ हो रहा है दोस्तों, और modi जी और उनके मंत्री पता नहीं कहाँ व्यस्त हैं। गोदी मीडिया तो हमें पता ही है कि वो इजरायली युद्ध में व्यस्त है, इजराइल का युद्ध कवर कर रहा है, युद्ध के मैदान में कैमरा लेकर गो-, दौड़ रहा है।
दोस्तों, भारत और चीन के बीच पूर्वी लद्दाख में सैन्य टकराव खत्म नहीं हो रहा है। बीते चार साल से चीन और भारत के बीच टकराव की स्थिति लगातार बनी हुई है। 9 से 10 अक्टूबर को कोर कमांडर स्तरीय वार्ता के 20वें दौर की मीटिंग में भी किसी तरह का कोई निष्कर्ष नहीं निकल पाया था। चीन की इस दादागिरी को लेकर कांग्रेस ने एक बार फिर से मोदी सरकार पर सवाल उठा दिए हैं। कांग्रेस ने ट्वीट करके लिखा है कि चीन की एलएसी पर नापाक हरकतें जारी हैं। अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन के अनुसार चीन ने भारत की सीमा पर सैनिकों की तैनाती पहले से ज्यादा कर दी है। सीमा पर गांव बसा रहा है, एयरपोर्ट और कई जगह हेलीपैड भी बना रहा है। अंडरग्राउंड स्टोरेज के साथ पूरे इलाके में बुनियादी ढांचा तैयार कर रहा है। एलएसी पर इतना सब हो रहा है और मोदी सरकार गहरी नींद सो रही है। नींद से जागने के बाद pm modi चीन को क्लीन चिट देते हुए कहेंगे कि सीमा पर ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। ऐसे में दोस्तों अब सवाल ये उठता है कि क्या America की ये रिपोर्ट भारत के लिए खतरे की घंटी साबित हो सकती है? चीन ने हमारी जमीन पर कब्जा किया, पूरी की पूरी कॉलोनी बसा दी। पहले ही नए नक्शे में अक्साई चीन और अरुणाचल प्रदेश को चीन का हिस्सा वो दिखा चुका है। ऐसे में चीन को बार-बार वार्ता का न्योता देने का क्या नतीजा निकलने वाला है? दोस्तों, अब ड्रैगन को झूला झुलाना कब बंद करेंगे प्रधानमंत्री? इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम farheen Ansari है। जय हिंद, जय भारत।